Hello friends, welcome to UPSC NiTi. ये हमारा daily quiz for UPSC और आज है 24 अप्रैल 2017। सो मंडे है, नए वीक की शुरुआत करते हैं। चलिए सबसे पहले देखते हैं हमारे आज के टॉपिक। जी हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है on the topic schedule languages. The next is father of a local self government. Third question is on Panchayat extension to the schedule areas act 1996। Then next question is on state boundaries. After that Vajra Prahar. Next is Keshwanand Bharati case. After that Mother Earth Day. Next question is on STRAND LB. After that Hoysala monuments. And last question is on Village of books. Alright, so सबसे पहले हमारे परसों के प्रैक्टिस क्वेश्चन के आंसर देख लेते हैं। हमने पूछा था कि ओजोन लेयर का जो डिप्लीशन होता है उसके लिए कौन सा केमिकल रिस्पॉन्सिबल होता है, तो देखिए इसका आंसर है ए, that is chlorofluorocarbons. और दूसरा हमने क्वेश्चन पूछा था कि यूरो कौन सी यूरोपियंस जो थे वो हमारे यहाँ पे सबसे आखिर में आए थे, तो इसका आंसर है जी फ्रेंच। ठीक है, तो इसके बारे में हमारे लगभग सभी दोस्तों ने करेक्ट आंसर दिए। जी देख लेते हैं सबसे पहले किन्होंने करेक्ट आंसर दिए। देखिए अंशु शर्मा, नेक्स्ट is, इन्होंने जी है ना बहुत ही अच्छे से ये आंसर एक्सप्लेन किया है। अगर आप चाहे तो हमारे रेगुलर कमेंट पिछले सैटरडे के वीडियो में जाके इनका आंसर देख सकते हैं। Next is Ashreya Awasthi, Sumit Narayan, यहाँ पे है ये सुमित सांगवान, ये भी इन्होंने भी एक अच्छा आंसर दिया था। Vivek Sharma, Charanjit Singh, then next is यहाँ पे देखिए Sundaram Kumar, Ramakrishna Chandra Khede, Kundan, Deepak Rajan, then I hope मैं किसी का नाम भूला नहीं हूँ, उमेश, अभिजीत, प्रीति, कृष्णा एंड अंशु रचन एंड जिष्णा पटेल। ठीक है जी, जिष्णा जी, जी मैं बस क्यूरियस हूँ, आपके नाम का मुझे मीनिंग पता चल सकता है जी? Thank you, अगर आपने कमेंट्स में बताया तो बताइए हमें आपके नाम का मीनिंग। अच्छा लगा मुझे ये नाम क्योंकि, तो बताइए इसका मीनिंग क्या है मुझे जिष्णा का। और देख लेते हैं किन किन का नाम है। Then Gajanan, Pravraj, Pooja, Ruman, Sumit, Tikam, Sunil, Shreya, Shriya, Rita and Arpana. ठीक है, इतने हमारे फ्रेंड्स हैं जिन्होंने हमारे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दिया है। तो देखिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के question. From the first question, choose the correct statement about schedule languages. तो देखिए सबसे पहले क्या है, the ninth schedule to the Indian constitution contains a list of 22 schedule languages. मतलब जो हमारा नौवां स्केड्यूल है उस इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, इसमें 22 स्केड्यूल लैंग्वेज जो है वो बताई गई है, ऐसा फर्स्ट स्टेटमेंट है। Next is the list had originally 14 languages only. मतलब सबसे पहले जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट कर लिया गया था तब इसमें सिर्फ 14 लैंग्वेजेस थी, ऐसा ये सेकंड स्टेटमेंट है। And third is Hindi, English and Urdu, all three languages are schedule languages. ठीक है, मतलब यहाँ यहाँ पे क्या कहा गया है, तो ये तीनों language Hindi, English and Urdu, ये तीनों लैंग्वेज जो है ये स्केड्यूल लैंग्वेजेस की कैटेगरी में आते हैं, ऐसा थर्ड स्टेटमेंट है। देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट जो है ना, ये बात सही है कि ये 22 लैंग्वेजेस है अभी के लिए, लेकिन ये नाइन्थ स्केड्यूल नहीं, ये एट्थ स्केड्यूल है। ठीक है, हमारा आठवां ये स्केड्यूल है। सो ये नाइन्थ स्केड्यूल किससे रिलेटेड है ये आप हमें कमेंट्स में बताइए। नेक्स्ट जो है ये बात, मतलब ये फर्स्ट इनकरेक्ट है। सेकंड जो है ये बात सही कि जब कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया था तब 14 लैंग्वेजेस थी, बाद में बढ़ते बढ़ते यहाँ पे 22 हो गई है। सो सेकंड करेक्ट है। थर्ड जो है ये बात, मतलब हिंदी है, उर्दू है, लेकिन इंग्लिश जो है ये हमारे Scheduled languages में आती नहीं है, ठीक है। मतलब थर्ड स्टेटमेंट जो है ये भी करेक्ट है। सो हमारा आंसर, करेक्ट आंसर जो है वो है two only. So answer is C, two only. देखिए यहाँ पे इसके बारे में एक छोटी सी न्यूज़ थी तो हमने इस पर क्वेश्चन बना दिया था। तो ये जैसा कि हमने कहा एट शेड्यूल में आता है, यहाँ पे अभी के लिए 22 लैंग्वेजेस है। और एक बार ये लैंग्वेजेस कौन सी ये देख लीजिए, सो दैट अगर कोई इस पे क्वेश्चन पूछा जाए तो हमें आ, याद में आ जाएगा। देखिए कौन कौन सी है, आसामी, बंगाली, बोडो, डोंगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़ा, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु एंड उर्दू, ठीक है। 22 लैंग्वेजेस है, एक बार देख लीजिए, हो सकता है अगर कोई क्वेश्चन है तो हेल्पफुल हो जाए। और जैसा कि हमने कहा सबसे पहले सिर्फ 14 ही लैंग्वेजेस थी। और कौन-कौन से अमेंडमेंट जो है ये हमारे Scheduled Languages से रिलेट करते हैं, तो देखिए twenty first, seventy one and ninety two। और इनको याद कैसे रखना है, 21 प्लस 72 इक्वल्स टू 92, ठीक है। ये ऐसे एडिशन है, सिंपल एडिशन, ऐसे ही आप याद रखिए। और ये इस सालों में किए गए थे और इनमें ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स है इनमें ये जो लैंग्वेजेस है वो ऐड कर दी गई थी, ठीक है। 8 लैंग्वेजेस है, ओके, 8 लैंग्वेजेस है जो 14 प्लस 8 इक्वल टू 22, ऐसे याद रख सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा second question, name the viceroy who is known as a father of local self government. कौन से हमारे वॉइसरॉय थे जिनको father of local self government इस नाम से मतलब ये कहा जाता था? तो देखिए ऑप्शन क्या है, Lord Curzon, next is Lord Dalhousie, third is Lord Ripon, Lytton sorry, and last is Lord Ripon. तो ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर क्या है, तो ये है डी, लॉर्ड रिपन जो सर थे ना हमारे, इनको हमारा father of local self government ये जाना इस नाम से जाना जाता था। तो इन्होंने क्या किया था, ही introduce the local self government in 1882। कब इंट्रोड्यूस किया था, तो 1882 में। And his schemes of a local self government develop the municipal institutions. हमारे देश में म्यूनिसिपल इंस्टीट्यूशन जो थी इन्हीं की scheme, that is Lord Ripon की स्कीम्स की वजह से हमारे देश में ये डेवलप हो चुकी थी। और साथ ही साथ इन्होंने बहुत ही कुछ हमारे लिए काम किए थे। तो देखिए सबसे पहला काम क्या किया था, सो इन्होंने फर्स्ट लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशन जो थी वो इन्हीं के कार्यकाल में स्टार्ट कर दी गई थी। और ये किसने स्टार्ट की थी, तो ये महाराष्ट्र के कोई लोखंडे सर नाम के एक थे, और इन्हीं की वजह से जो आजकल हमारा मतलब सैटरडे संडे को जो छुट्टी होती है ना, ये इन्हीं की वजह से, ये जो ये जो लोखंडे सर थे इन्हीं की वजह से हमें संडे को छुट्टी मिलती है, मतलब लेबर्स को छुट्टी मिलती है। The next is vernacular press act जो था ये लॉर्ड रिपन के द्वारा ही कैंसिल कर दिया गया था। फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट भी लॉर्ड रिपन की इन्होंने ही लाया था। साथ ही साथ जो हमारी अभी हर साल हर 10 सालों बाद जो जनगणना होती है ये भी सबसे पहले इन्होंने ही, मतलब रेगुलर रूप से इन्होंने ही स्टार्ट कर दी थी। और इसके साथ साथ जो हमने पिछले दिनों एक बार देखा था हंटर कमीशन, ये भी इन्हीं के कार्यकाल में आया था। और Ilbert Ilbert bill Ilbert bill controversy के बारे में आप जानते होंगे, ये भी लॉर्ड रिपन के दौरान ही हुआ था। और ये क्वेश्चन हमने क्यों ऐड किया, तो देखिए 24 अप्रैल जो है ना ये हमारा नेशनल पंचायती राज डे ऐसे हम इसको सेलिब्रेट करते हैं। और ये कब से सेलिब्रेट करते हैं, तो 2010 से जी। हमारे तब के जो प्राइम मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह जी, तो इन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया था फर्स्ट टाइम इन 2010, ठीक है। तो ये बात याद रखिए। इसी पे हमने अगला क्वेश्चन भी बनाया जो हमारा आज है पंचायती राज डे, इसी पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। देख, देखते हैं third question, The provisions of the Panchayat Extension to the Scheduled Areas Act 1996 apply to the fifth schedule areas of the nine state. Okay, नौ स्टेट है ऐसे, ये एक्ट जो है ये नौ स्टेट के कुछ एरिया को ये अप्लाई होता है, तो फिफ्थ शेड्यूल के। तो देखिए which of the following state is not one of them, तो कौन सा नहीं है ये पूछा गया है। तो देखिए ऑप्शन क्या क्या है, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, बिहार एंड उत्तर प्रदेश। तो इनमें से कौन से स्टेट के लिए अप्लीकेबल नहीं है ये जो पेसा एक्ट है वो? तो देखिए गुजरात के लिए है, राजस्थान के लिए है, महाराष्ट्र के लिए भी है, लेकिन बिहार और उत्तर प्रदेश इनके लिए नहीं है, ठीक है। मतलब वन टू थ्री के लिए है, वन टू थ्री के लिए है, फोर फाइव के लिए नहीं है। तो हमें क्या पूछा है, नहीं। सो आंसर है D four and five. Alright friends, तो देखिए इसके बारे में भी जैसे कि हमने कहा कि ये न्यूज़ थी, पंचायत राज डे है सो, और ये फिफ्थ शेड्यूल में नाइन स्टेट जो है इनके बारे में प्रोविजन कर दिया गया है उस एक्ट के जो हमने पेसा एक्ट अभी देखा था जी, इसका नाम देख लीजिए, Panchayat extension to the schedule areas act 1996। और कौन कौन से ये स्टेट, नौ स्टेट है, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा, हिमाचल प्रदेश, गुजरात एंड महाराष्ट्र। तो क्या इन स्टेट के नाम याद रखना जरूरी है? तो जी हाँ, ये स्टेट जो है इनके नाम याद रखना जरूरी है। और क्यों जरूरी है? तो देखिए अगर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी एक्सेप्शन अगर दिया गया है तो हमारे लिए मतलब वो एक्सेप्शन हमें याद रखना जरूरी है, ठीक है। तो it is a kind of exception कि ये इसके बारे में फिफ्थ शेड्यूल में दिया गया है प्रोविजन, तो ये हमारे लिए याद रखना जरूरी है। और अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहते हैं तो आज ही आप एम लक्ष्मीकांत की हमारी जो फोर्थ एडिशन बुक है उसमें 34.10 पेज नंबर पे इसके बारे में, इस एक्ट के बारे में आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और पा सकते हैं। और तो हो सके तो आज ही इसके बारे में पढ़ लीजिए। हम देखते हैं हमारा fourth question, which of the following state do not share boundary with three countries. Okay, ऐसा कौन सा स्टेट है जो तीन देशों के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता? So first is Arunachal Pradesh, next is Meghalaya, third is Sikkim and last is West Bengal. Alright, तो आप यहाँ पे ऑप्शन देख लीजिए, मैं इसका आंसर बता देता हूँ जी। देखिए अरुणाचल प्रदेश जो है ये तीनों के साथ बाउंड्री शेयर करता है, हम एक्सप्लेनेशन में देखते हैं कौन कौन से है ये। मेघालय शेयर नहीं करता, सिक्किम जो है ये भी शेयर करता है और वेस्ट बंगाल जो है ये भी शेयर करता है, ठीक है। सो वन थ्री एंड फोर ये शेयर करते हैं और टू जो है ये शेयर नहीं करता। सो हमें पूछा है कि कौन शेयर नहीं करता, सो आंसर है सी टू ओनली। ऑलराइट, ये इसका आंसर है, एक मिनट ओपन हो रहा है, सी टू ओनली। देखिए यहाँ पे है ये वेस्ट बंगाल, ये बांग्लादेश के साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है। यहाँ पे छोटा सा ये कुछ बाउंड्री है इसकी, ये देखिए यहाँ पे अगर आप चाहे तो देख सकते हो, नेपाल के साथ ये बाउंड्री शेयर करता है और साथ ही साथ यहाँ पे भूटान है जिसके साथ भी बांग्ला बंगाल बाउंड्री शेयर करता है। साथ ही साथ सिक्किम देखिए यहाँ पे भूटान है, सॉरी नेपाल है, यहाँ पे भूटान है और यहाँ पे ये पूरा तिब्बत जो चाइना का पार्ट है, तो सिक्किम भी बाउंड्री शेयर करता है। मेघालय यहाँ पे है, ये देखिए सिर्फ ये बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है मेघालय। और लास्ट जो था हमारा अरुणाचल प्रदेश, ये यहाँ पे भूटान के साथ, ऊपर तिब्बत जो चाइना का पार्ट है उसके साथ, और यहाँ से मेघालय सॉरी म्यांमार, ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे म्यांमार के साथ ये बाउंड्री शेयर करता है। सो हमारा आंसर है टू ओनली, जो मेघालय है ये बाउंड्री बाकी मतलब एक ही स्टेट के साथ शेयर करता है, एक ही कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करता है।
सो अब देखते हैं हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। जी क्वेश्चन है Vajra Prahar is a bilateral bilateral military exercise, it takes between it takes place between India and dash. तो इंडिया और कौन से एक और देश के बीच में ये Vajra Prahar नाम की बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज होती है, ये हमें बताना है। देखिए ऑप्शन है Myanmar, Bangladesh, USA and Russia. Alright, तो इसका जो आंसर है ना वो है सी, दैट इज यूएसए। जी आज एक तो इशू क्या हो गया था, pib ओपन ही नहीं हो रहा था और हिंदू में भी कुछ ज़्यादा न्यूज़ नहीं थी, तो हमने इस पर एक सिंपल क्वेश्चन ऐड कर दिया था। आई होप आपको मतलब ये मतलब कुछ ऐसे लगा नहीं होगा, तो इसके बारे में कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमारे लिए अवेलेबल भी नहीं थी, सो हमने जितना कुछ था वो ऐड कर दिया। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। जी सिक्स क्वेश्चन है, choose the correct statement about Kesavananda Bharati case. जी आप जानते हैं ये एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट है हमारे देश का, तो इसके बारे में हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो first is it introduce the doctrine of basic structure and next is it introduce the public interest litigation in India. ठीक है, मतलब इन्होंने सबसे पहले स्टेटमेंट का कर दिया है, तो इन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर ये ऐड कर दिया था। And second is it introduce public, मतलब पीआईएल जो सिस्टम था वो भी इसकी वजह से आया था, ऐसा ये सेकंड स्टेटमेंट है। तो हमें बताना है कि कौन सा करेक्ट है। देखिए फर्स्ट बात जो है, ये बात तो आप जानते होंगे कि डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर जो है ये इसकी वजह से, मतलब केशवानंद भारती केस की वजह से 1973 में ऐड कर दिया था, तो ये बात सही है। लेकिन ये जो है ना पीआईएल, ये कुछ नाइनटीन एटीज़ में आया था, ठीक है, ये इसकी वजह से नहीं आया था, ये नाइनटीन एटीज़ में आया था पीआईएल सिस्टम। सो हमारा आंसर है A, that is one only. ठीक है फ्रेंड्स, और आज हमने इस पर क्वेश्चन क्यों फॉर्म किया है, तो जो हमारा लैंडमार्क केस है केशवानंद भारती केस, इसका रिजल्ट जो आया था तो ये भी इसी दिन आया था, दैट इज 24 अप्रैल 1973 इस दिन आया था, मतलब आज इस केस को 44 साल हो चुके हैं। और जी ये कैसे याद रखा था, तो जी हमारे जो great one of the one of the greatest cricket player जो है सचिन तेंदुलकर, ये इन्हीं का बर्थडे भी होता है twenty twenty fourth April nineteen seventy three, तो इससे ये याद रह गया था मुझे। नेक्स्ट देखते हैं इसके बारे में, केशवानंद भारती केस के बारे में। The decision of the Supreme Court in Golaknath case has created a constitutional deadlock. जी इस वजह से डेडलॉक हो गया था गोलकनाथ केस की वजह से। आप चाहे तो एक बार आज ही गोलकनाथ केस के बारे में पढ़ लीजिए। द डेडलॉक, ये जो डेडलॉक हुआ था ये केशवानंद भारती केस की वजह से, Kesavananda Bharati versus state of Kerala 1973 का ये जो केस था, इसकी वजह से ये सॉर्ट आउट हो गया था। और इन्होंने जो केशवानंद भारती थे, इन्होंने हमारे जो 24, 25, 26 एंड 29 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट थी इनको चैलेंज किया था। और इसके बाद हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो हमारा डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर जो है ये इसको ऐड कर दिया गया था। और तब से लेकर आज तक जो हमारा डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर है इसमें ढेर सारे अलग अलग जो कोई मतलब प्रावधान जो है वो ऐड कर दिए गए हैं ऐसा। लेकिन कुछ सबसे मतलब कॉन्स्टिट्यूशन ने, सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा है कि हमारा जो डीबीएस है इसमें सिर्फ इतने ही कोई जो पार्ट जो है वो इसका पार्ट हो गए, ऐसा नहीं कर दिया गया है। जैसे ही टाइम के अनुसार सुप्रीम कोर्ट इसमें एक ना एक जो चीज़ें हैं वो ऐड करते जा रहा है। सो, देखते हैं और क्या है इसमें बारे में। Ever since the Supreme Court has been interpreter of the Constitution, the arbiter of all the amendments made by Parliament. ठीक है, and next is in this case the petitioner challenge, ये हमने देख लिया, sorry, this decision is not just a landmark in the evolution of the constitution law but also turning point to the constitutional history. Alright, तो जी एक अच्छा मौका है, आप Keshwanand Bharati Case के बारे में अच्छे से आज एक बार revision कर लीजिए। देखते हैं हमारा next question, consider the following fact about Mother Earth Day and choose the correct statement. ठीक है, ये Mother Earth Day के बारे में हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। जी हमने एक बार भी पहले ऐसे अगर क्वेश्चन के बारे में कहा था कि ये क्वेश्चन यूपीएससी पूछेगा या नहीं हमें पता नहीं, लेकिन हम ये क्यों ऐड कर रहे हैं, तो ये प्री के लिए इंपॉर्टेंट हो या ना हो एक बार, लेकिन मेंस में आप जो इसमें जो डेटा है वो आप कहीं पे कोट कर सकते हो, इसलिए हम ये क्वेश्चन ऐड कर देते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्या है, International Mother Earth Day marked annually on 22 April is celebrated to remain everyone that remind, remind everyone that the earth and its ecosystem provide us with life and sustenance. मतलब ये इस साल इस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, एनुअली सेलिब्रेट किया जाता है, और क्यों सेलिब्रेट किया जाता है ये अभी हमें फर्स्ट ऑप्शन जो है इसमें बताया गया है। Next is the theme for 2017 is environmental and climate literacy. मतलब थीम क्या है इस साल की, environment एंड क्लाइमेट लिटरेसी, मतलब environment और क्लाइमेट के बारे में हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है, ऐसा ये है। And education is foundation for progress, मतलब इसका एजुकेशन जो है वो हमारे प्रोग्रेस के लिए फाउंडेशन है, ऐसा ये सेकेंड स्टेटमेंट है। नेक्स्ट देखते हैं हमारा थर्ड स्टेटमेंट। जी थर्ड क्या है, UN General Assembly that is UNGA through a resolution adopted in 2009, 2009 में ये रेजोल्यूशन अडॉप्ट कर लिया गया था, decided to designate 22 April as a International Mother Earth Day. मतलब जो 2009 में रेजोल्यूशन आया था, इस इसके बाद यूएनजीए ने ऐसा डिसाइड कर लिया कि 22 अप्रैल जो है ये हमारा इंटरनेशनल मदर डे होगा। ठीक है, तो ऐसा ये थर्ड स्टेटमेंट है। तो देखिए इसके तीनों स्टेटमेंट जो है ये हमने सही सही रखे थे, तो इसका आंसर है D, that is all three. जैसे कि हमने फिर से एक बार रिपीट करता हूँ कि ये हो सकता है कि ये देखिए ये जो थीम थी इसको आप चाहे तो कहीं ऐसे या फिर हमारे मेंस के क्वेश्चन में ऐड कर सकते हो, या फिर कुछ ये इसके बारे में ऐसे यूज कर सकते हो कि ये ट्वेंटी सेकेंड डे जो है ये हमारा Mother Earth Day होता है। ऐसी बातें जो है ना ये कभी कभार मेंस में यूजफुल हो सकती है। तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं, इसके बारे में ये कुछ न्यूज़ थी। देखिए it recognizes that the earth and its ecosystem are our homes. Okay, मतलब ये हमारा अर्थ और हमारी इकोसिस्टम जो है ये हमारे घर के जैसा ही है। And it is necessary to promote the harmony with the nature and earth. मतलब जो हमारा नेचर है और हम मतलब as a human being and हमारा नेचर पूरा इसके साथ हमारी अच्छे से हार्मनी हो सके, ये इसलिए ये प्रमोट किया जाता है इसी Mother Earth Day के बदौलत। Next is the term Mother Earth is use, मतलब मदर अर्थ ये टर्म की यूज की की गई। It reflects the interdependence that exist among the human beings and other living species and planet we all inhabit. मतलब देखिए हमारे ही इसी पृथ्वी में हम भी रहते हैं और बाकी ढेर सारे जना बाकी जो हमारे लाइक प्राणी है, बाकी हमारे पेड़ वगैरह ये भी इसी यहाँ पे ही रहते हैं ना, और हमारा इंटरडिपेंडेंस भी है। सो, इसी के लिए इसी इसी बात को रिफ्लेक्ट करने के लिए इसको Mother Earth Day इस नाम से जाना जाता है। It decided to designate April twenty second as international mother day, ठीक है, ये बात याद रखिए। और इसके बारे में है ना मुझे एक अच्छा कोट मिला था, आप चाहे तो इसको पढ़ लीजिए और चाहे तो इसको मतलब एक बार लिख लीजिए, इसको ऐसे में आप यूज कर सकते हो। देखते हैं हमारा next question, that is question number eight, what is true about strand LB. तो ये STRAND LB क्या है, इसके बारे में क्या ट्रू है ये हमें बताना है। देखिए फर्स्ट क्या है, it is a type of stent use in pacemaker. जो स्टेंट जो पिछले दिनों काफी न्यूज में था, तो ये इसका पेसमेकर में यूज करने वाला स्टेंट है, ऐसा ये फर्स्ट ऑप्शन है। Next is it is a virus causing Zika. तो जीका वायरस का, जीका जो है इसका जीका जो डिसीज है वो किस वायरस से होता है, तो इसका नाम है स्टैंड भी, ऐसा ही है सेकेंड स्टेटमेंट है। Next is it is anti malaria drug, मतलब ये मलेरिया के अगेंस्ट यूज करने के लिए कारगर साबित होता है, ऐसा ये डी स्टेटमेंट है। Next is it is a test that claims to be able to detect traces of a tumour from a simple blood draw. मतलब ये क्या है कि ये कुछ ट्यूमर जो होता है हमारे शरीर में, तो इसको डिटेक्ट करेगा और सिंपल ब्लड ड्रॉ, सिंपल एक ब्लड टेक्निक से डिटेक्ट करेगा, ऐसा ही STRAND LB, ऐसा ये कैसे, ऐसा ये डी स्टेटमेंट है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है तो ये है डी, मतलब ये एक टेस्ट का नाम है और ये डिटेक्ट करेगा हमारे अगर शरीर में कहीं पे ट्यूमर हो तो, और बहुत ही सिंपल टेक्निक से इसको डिटेक्ट किया जा सकता है। तो हुआ क्या है कि आज तक जो हमारी ट्यूमर को डिटेक्ट करने के लिए जो टेक्निक थी वो मतलब कुछ स्मार्ट नहीं थी, उसको टाइम भी लगता था। तो it is a kind of a smart technique to detect the tumour. और ये किसके द्वारा लाया गया है, तो एक बेंगलुरु बेस्ड कंपनी है जिसका नाम है स्ट्रैंड लाइफ साइंसेज। तो इसे इसके बारे में टेस्ट जो था STRAND LB ये स्टार्ट कर दिया था, that claims to be able to detect traces of a tumour from simple blood draw. मतलब एक कुछ सिंपल ही हमारे जो खून खून का जो परीक्षण किया जाता है इससे ये पता चल जाएगा कि ट्यूमर है या नहीं। ऑलराइट, उसके बारे में और एक बात है जी, देखिए Med Med Genome, another company based in Bengaluru, also announced the launch of Oncotrack, another liquid biopsy. ठीक है, liquid biopsy means kind of test ही होता है ये टेस्ट ऑन ऑनकोट्रॉक, ठीक है, ऑनकोट्रॉक लिक्विड बायोप्सी टेस्ट है ये, ये भी याद रखिए ऑनकोट्रॉक। साइंस एंड टेक के बारे में हमारा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमें लगा, सो हमने ये ऐड कर दिया। अब देखते हैं हमारा next question, ninth question, Hoysala monuments are found in, तो ये कहाँ पे पाए जाते हैं? Hampi and Hospet. Next is Halebid and Belur, Mysore and Bangalore, and last is option is Sringeri and Dharwad. ठीक है, तो इनमें से कौन सा ये आंसर है हमें बताना है, Hoysala monuments. जी अगर आपने हमारे पिछले हफ्ते का भी वीडियो देखा होगा या फिर हमारा कल का जो वीडियो था जिसमें हमने revision की थी, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर हमें बता सकते हो, Hoysala monuments. तो एक्चुअली ये यूपीएससी ने ही एक बार पूछा हुआ क्वेश्चन था तो हमने ऐड कर दिया। तो ये देखिए Hoysala मॉन्यूमेंट जो है ये कहाँ पे पाए जाते हैं, तो हलेबिड एंड बेलुरु, ठीक है, हलेबिड एंड बेलुरु।
तो ये देखिए ये एक कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग टाइप है देखिए आर्किटेक्चर का। तो ये होयसला आर्किटेक्चर इसके दौरान ये ऐसे बनाए गए थे होयसला, ठीक है। होयसला एम्पायर कब था हमारे देश में, तो इलेवेंथ सेंचुरी से फोर्टीन सेंचुरी तक, और ये कहाँ पे पाया जाता था, तो कर्नाटका में, ठीक है। और ये इनके जो टाइप ऑफ टेम्पल्स है ना इसके लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस था। और ये इनका जो पीक जो था वो कब आया था, तो थर्टीन सेंचुरी में। तो ज-, जी हमने पिछले हफ्ते देखा था चेन्नकेशवा टेम्पल, तो इसी के बाद ये बेलूर में जो था चेन्नकेशवा टेम्पल, तो ये इसी के बारे में था, होयसला रीजन के बारे में। तो ये देखिए हले, अ, हलेबिदु टेम्पल, ये हलेबिद यहाँ पे कहा गया, यहाँ पे हलेबिदु कहा गया, कुछ तो होगा ये काइंड ऑफ नेम। अगर हमारे कोई साथी जो है अगर कर्नाटका से होंगे तो ये हमें बताइए ये हलेबिदु है या हलेबिड है, ठीक है। तो ये क्लियर कर दीजिए। और बाकी भी ये देखिए कौन कौन से टेम्पल है, केशवा टेम्पल जो है सोमना, सोमनाथापुरम, नेक्स्ट, और बहुत से टेम्पल्स है। ये देखिए बेलावाड़ी, ये यहाँ पे रीजन, ये रीजन है मतलब टेम्पल्स का। Other examples of Hoysala craftsmen are the temples of at Belawadi, Aruthapura, मतलब ये अगर हो सके कहीं अगर पूछ लिया जाए कि इनमें से कौन से है होयसला के, तो ये हमें पता होना चाहिए। इसलिए दो तीन नाम जो है ये भी याद रखेंगे तो भी हेल्पफुल रहेगा। केकरी, बसारलू, ऐसे कुछ तो है ये नाम है। अगर सॉरी मुझसे कुछ प्रोनाउंसिएशन गलत हो गया तो देखते हैं next. The study of a Hoysala architecture style has revealed that negligible Indo Aryan influence, मतलब ये जो है इस पे बनाने में कौन सा इन्फ्लुएंस है, तो कम मात्रा में है लेकिन इंडो आर्यन इन्फ्लुएंस है, ऐसा ये बात कह दिया गया है। अब देखते हैं हमारा आज का last question, village of books is India's first ever new concept to promote tourism will open in which of the following state. मतलब ये जो नया कॉन्सेप्ट है विलेज ऑफ बुक्स, ये इंडिया में टूरिज्म प्रमोट करने के लिए सबसे पहली बार कौन से स्टेट के द्वारा लाया जा रहा है, तो ऐसा ही हमारा क्वेश्चन है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन है Maharashtra, next is Uttar Pradesh, C is Gujarat and last is Tamil Nadu. Alright, तो इसका जो आंसर है ये विलेज ऑफ बुक्स ये स्टार्ट कर दिया जा रहा है महाराष्ट्र में। ऑलराइट, ए है इसका आंसर महाराष्ट्र में। इसके बारे में एक छोटी सी न्यूज़ थी, तो देखिए ये कहाँ पे महाराष्ट्र में, तो भिलार, भिलार में, ये भिलार कहाँ है, तो पांचगनी, पांचगनी जो है ना वो महाराष्ट्र में महाबलेश्वर, आप जानते होंगे महाबलेश्वर, महाबलेश्वर किस लिए फेमस है, तो एक जो हमारी फेमस नदी है ये यहाँ से ओरिजिनेट होती है महाबलेश्वर से। तो बताइए वो कौन सी रिवर है जो महाबलेश्वर में ओरिजिनेट होती है, और ये महाबलेश्वर यहीं पे है पांचगनी, और पांचगनी से थोड़ी दूर है भिलार, यहाँ पे ये विलेज ऑफ बुक्स जो है वो स्टार्ट होने जा रहा है। तो एक काइंड ऑफ इनोवेटिव प्रोजेक्ट है ये, मतलब पूरा विलेज के यहाँ पे कुछ जो बुक्स है ना वो एक क्राउड सोर्सिंग के जरिए ये एक जगह पे लाए जा रहे हैं। और देखिए इसमें ना कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मतलब ये नेटवर्क बनाया गया था इसके लिए स्वत्व नाम से, और जो व्हाट्सएप से चलाया गया था। मतलब ये हमने ऐड क्यों किया ये जो स्टेटमेंट है वो, तो अगर आपको कभी सोशल मीडिया के बारे में कुछ मेंस में क्वेश्चन आ जाए तो सोशल मीडिया का पॉजिटिव यूज करके आप टूरिज्म कैसे प्रमोट कर सकते हो, इसके बारे में ये केस स्टडी आप यूज कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चन जी। हम हमारा प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं आज के। Which state of India was the first state to adopt Panchayati Raj system in 1959? तो सबसे पहला कौन सा स्टेट था? महाराष्ट्र, राजस्थान, आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु। ठीक है, तो इसका आंसर आप हमें कमेंट में बताइए। और साथ ही साथ in Jainism perfect knowledge is referred to as, तो ये art and culture related question है जी। परफेक्ट नॉलेज जैनिज्म में किसको कहा जाता है? So first is Jina, next is Ratna, C is Kaivalya and last is Nirvana. Alright friends, तो इसका भी आप हमारे ये जो दोनों क्वेश्चन है इसका आप हमें कमेंट्स में आंसर बताइए। तो ये थे हमारे आज के सभी क्वेश्चन जी। हमें कल का मोटिवेशनल वीडियो जो है वो भी अपलोड करना है और एक वीडियो था वो हमें अपलोड करना है, लेकिन कुछ यूट्यूब का टेक्निकल एरर आ रहा है जी। हमने कहा pib भी ओपन नहीं हो रहा था, तो कुछ तो प्रॉब्लम है शायद नेट का। तो देखते हैं जैसे ही हो सके ये भी वीडियो अब जितना जल्दी हो सके उतना अपलोड करेंगे हम। तो आज जो हम तीन वीडियो अपलोड करेंगे, आप सभी वीडियो देखिए और हमें कमेंट्स दीजिए। ठीक है friends, thank you so much, have a happy wonderful day ahead, keep studying and all the best.